आज हम बात करते हैं Standard Cell के बारे में। तो आइए देखते हैं Standard Cell किसे कहते हैं। देखिए, Standard Cell एक ऐसा सेल है जिसका ईएमएफ जो है वो कांस्टेंट है और एक्यूरेटली नोन है, यानी कि उसका ईएमएफ हमें अच्छे से मालूम है। देखिए, यहाँ पर दो कैरेक्टरिस्टिक है, एक तो ईएमएफ कांस्टेंट है और वो हमें अच्छे से मालूम है। देखिए, इन्हीं दो कैरेक्टरिस्टिक का यूज करके हम क्या करते हैं, Standard Cell का यूज हम वोल्टेज मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट के कैलिब्रेशन में करते हैं। देखिए, वोल्टेज मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट कई है। देखिए, मान लीजिए कोई वोल्टामीटर है हमारा, पोटेंशियोमीटर है, मल्टीमीटर है, ये सभी वोल्टेज मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट है, व्हीटस्टोन ब्रिज हो गया। तो इन सभी के कैलिब्रेशन में हम Standard Cell का यूज करते हैं। क्यों Standard Cell का यूज करते हैं? क्योंकि इसका ईएमएफ कांस्टेंट है और एक्यूरेटली नोन है। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन ये होता है कि कैलिब्रेशन किसे कहते हैं। देखिए, मान लीजिए हमारे पास कोई एक वोल्टामीटर है और इसकी जो वोल्टामीटर की जो रीडिंग्स आ रहे हैं, जो वोल्टेज बता रहा है, मान लीजिए वो एक्यूरेट नहीं बता रहा है, तो हम क्या करेंगे? तो हम एक Standard Cell लेंगे। क्या लेंगे? Standard Cell लेंगे। अब हमें पता है कि Standard Cell जो होता है उसका ईएमएफ कितना होता है, कांस्टेंट होता है और एक्यूरेटली नोन होता है। तो ये हमारा हो गया रेफरेंस हो गया, ये हमारा आधार हो गया। अब इसकी मदद से हम क्या करेंगे, इस वोल्टामीटर को हम ठीक करेंगे, इसके रीडिंग को हम एडजस्ट करेंगे। और पहले जो एरर वाले आ रहे थे, त्रुटि वाले आ रहे थे, वो अब क्या हो जाएँगे, करेक्ट हो जाएँगे। किसकी मदद से हुए? Standard Cell की मदद से हुए। यानी कि Standard Cell ने क्या किया, वोल्टामीटर के जो रीडिंग्स आ रहे थे वो करेक्ट नहीं आ रहे थे, तो उसको कंपेयर करके Standard Cell के साथ उसको करेक्ट किया। तो इस प्रोसेस को हम क्या कहेंगे, इस प्रोसेस को हम कहेंगे कैलिब्रेशन। इसको हम कहेंगे कैलिब्रेशन, यानी कि Standard Cell की मदद से हमने वोल्टामीटर को कैलिब्रेट किया, ऐसा कह सकते हैं। अब देखिए, कैलिब्रेशन जो है वो सिर्फ इंस्ट्रूमेंट का ही नहीं होता, ग्लास, ग्लासवेयर का भी हो सकता है। मान लीजिए हमारे पास कोई एक ब्यूरेट है, देखिए मान लीजिए ये कोई हमारी ब्यूरेट है। अब यहाँ तक अगर हम कोई सोल-, सॉल्यूशन भरते हैं तो यहाँ पर दिखाता है 50 एम एल। अगर हम यहाँ तक सॉल्यूशन भरते हैं इस ब्यूरेट में तो यहाँ तक बत-, दिखाता है हमें 50 एम एल। और इस वॉल्यूम को अगर हम किसी चीज़ में अगर मेजर करें, मान लीजिए इस बीकर में हमने इसको वॉल्यूम को लिया और बीकर में अगर, अगर हम इसको मेजर करें तो ये मान लीजिए 49 ml दिखा रहा है, यानी कि ब्यूरेट में कितना दिखा रहा है 50 ml, और बीकर में लिया तो कितना हो गया 49 ml। यानी कि ये जो ब्यूरेट वाला जो है वो मान लीजिए गलत है हमारा, करेक्ट रीडिंग नहीं दिखा रहा है, करेक्ट वॉल्यूम नहीं दिखा रहा है। तो हम क्या करेंगे, ये जो 50 ml है उसको घटा के यहाँ पर क्या कर देंगे, उसको यहाँ पर कर देंगे 49 ml, 49 ml में ले जाएंगे। 50 ml दिखा रहा था वो एक्यूरेट नहीं था, 49 ml में ले जाएंगे। तो अब हमने 40, 49 ml जो किया है, 50 में से हमने जो मार्कर था वो हटा के 49 ml पे मार्कर लगा दिया है, उसको हम क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे कैलिब्रेशन। ये भी एक प्रकार का कैलिब्रेशन ही है, ये भी क्या है, कैलिब्रेशन ही है। तो इस प्रकार से सिर्फ इंस्ट्रूमेंट का ही नहीं, ग्लासवेयर का भी कैलिब्रेशन होता है। I hope आपको समझ में आ गया होगा कैलिब्रेशन किसे कहते हैं। अब देखें Standard cell जो है उसकी कुछ कंडीशंस है, यानी कि किस सेल को हम Standard cell कहेंगे, इसके लिए तीन कंडीशन दी गई है। अगर इन तीन कंडीशन का पालन होता है तो उसको हम क्या कहेंगे, Standard cell कहेंगे। आइए वो तीन कंडीशन देखते हैं। देखिए सबसे पहली जो कंडीशन है वो है कि इसका ईएमएफ कैसा होना चाहिए, एक्यूरेटली नोन होना चाहिए, यानी कि उसका ईएमएफ हमें अच्छे से मालूम होना चाहिए। अगर हमें उसका ईएमएफ अच्छे से मालूम है तो उस सेल को हम क्या कह सकते हैं, Standard cell कह सकते हैं। दूसरी कंडीशन क्या है, दूसरी कंडीशन ये है कि इसका ईएमएफ रिप्रोड्यूसिबल होना चाहिए और कांस्टेंट विथ टाइम होना चाहिए। यानी कि अगर हम आज इसका ईएमएफ मेजर कर रहे हैं तो अगर दो दिन के बाद अगर इसका ईएमएफ मेजर करेंगे तो भी ईएमएफ कैसा रहना चाहिए, सेम रहना चाहिए, कांस्टेंट रहना चाहिए। उसको हम क्या कहेंगे, रिप्रोड्यूसिबल रिजल्ट्स कहेंगे। इसी तरह से आप कभी भी किसी भी टाइम अगर आप रीडिंग ले, यानी कि किसी भी टाइम अगर आप ईएमएफ मेजर करें, मान लीजिए सुबह 10 बजे ईएमएफ मेजर किया और फिर हम मान लीजिए शाम को 5 बजे ईएमएफ मेजर करते हैं, तो दोनों में ईएमएफ कैसा रहना चाहिए, सेम ही रहना चाहिए। यानी कि किसी भी टाइम अगर आप रीडिंग लें ईएमएफ की वैल्यू कैसी होनी चाहिए, सेम ही होनी चाहिए। उस प्रकार को हम क्या कहते हैं, कांस्टेंट कहते हैं, कांस्टेंट विथ टाइम, यानी कि उसका जो ईएमएफ है वो टाइम के साथ कांस्टेंट ही रहना चाहिए। तीसरी जो और आखिरी जो कंडीशन है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसका जो टेम्परेचर कोएफिशिएंट होगा Standard cell का वो कैसा होना चाहिए, लो होना चाहिए। यानी कि अगर टेम्परेचर में अगर 10 डिग्रीज का फर्क करें हम, फिर भी टेम्परेचर में अगर 10 डिग्री का फर्क करें फिर भी ईएमएफ कैसा रहना चाहिए? कांस्टेंट रहना चाहिए। कैसा रहना चाहिए? कांस्टेंट रहना चाहिए। अब देखिए टेम्परेचर कोएफिशिएंट क्या है? टेम्परेचर कोएफिशिएंट मान लीजिए मैंने 298 केल्विन पर ईएमएफ मेजर किया है, बाद में मैं क्या करूंगा 308 केल्विन पर ईएमएफ मेजर करूंगा। अगर दोनों को डिवाइड करूंगा तो उसको हम क्या कहेंगे? टेम्परेचर कोएफिशिएंट कहेंगे। और इसकी वैल्यू कैसी होनी चाहिए? लो होनी चाहिए। आमतौर पर दोनों की वैल्यू सेम ही होनी चाहिए, यानी कि अगर 10 डिग्रीज का आप फर्क करें टेम्परेचर में फिर भी ईएमएफ कैसा रहना चाहिए? कांस्टेंट रहना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। देखिए Standard cell का जो एग्जाम्पल है वो है Weston standard cell. Weston standard cell है वो Standard cell का एग्जाम्पल है। ये जो Weston Standard cell है वो वेट केमिकल सेल है, यानी कि इसमें सॉल्यूशन भरा हुआ है, इसलिए इसको क्या कहेंगे? इसको कहेंगे वेट केमिकल सेल। और वो हाईली स्टेबल वोल्टेज प्रोड्यूस करता है, यानी कि इसका जो ईएमएफ है वो हाईली स्टेबल है, बहुत ही स्टेबल है। देखिए सबसे पहले जो Weston Standard cell है वो एडवर्ड विस्टन ने तैयार किया था। देखिए ये साइंटिस्ट है हमारे एडवर्ड विस्टन, इन्होंने अठारह सौ तिरानवे में सबसे पहले ये बनाया था Weston Standard cell. देखिए ये रहा Weston Standard cell आपके सामने, देखिए ये रहा, ये एच टाइप की ग्लास की ट्यूब जैसा है। देखिए इस, इस ग्लास की जो ट्यूब है वो एच आकार की है, एच शेप की है। देखिए आप डिटेल में देखते हैं Weston Standard cell को। देखिए Weston Standard cell जो है वो जैसा कि मैंने अभी कहा कि एच शेप की ग्लास की ट्यूब है। देखिए ये रहा, ये आपको एच दिखाई दे रहा है, ये एच शेप की ग्लास की ट्यूब है और इनमें नीचे प्लेटिनम वायर लगे होते हैं। देखिए ये रहा, ये है प्लेटिनम वायर। इसी तरह से यहाँ पर भी देखें प्लेटिनम वायर लगा हुआ है। देखिए ये जो आपको दो भाग दिखाई दे रहा है, ये वाला, इसको मैं यहाँ पर रेड करता हूँ। देखें ये वाला भाग, इसको हम आर्म कहते हैं। ऐसे दो आर्म है, देखें यहाँ वन टू करता हूं मैं, फर्स्ट आर्म और सेकंड आर्म, यानी कि इसकी बाजुएं है ऐसा कह सकते हैं। देखिए इन दोनों आर्म में नीचे क्या लगा हुआ होता है? प्लेटिनम वायर अटैच किया गया होता है। देखिए ये रहा प्लेटिनम वायर, ये रहा, देखिए दोनों में क्या है, प्लेटिनम वायर अटैच किया गया है नीचे से। अब देखिए यहाँ पर जो नेगेटिव टर्मिनल है उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे एनोड, यानी कि ये जो राइट हैंड साइड वाला जो आपको दिखाई दे रहा है ये वाला, ये है हमारा एनोड। और जो लेफ्ट वाला है जो पॉजिटिव टर्मिनल है उसे हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे कैथोड। ये हमारा कैथोड है।
पहले हम बात करते हैं एनोड की। एनोड में क्या भरा हुआ है वो हम देखते हैं। देखिए एनोड जो है उसमें सबसे नीचे यहाँ पर क्या भरा हुआ होता है? कैडमियम एमालगम भरा हुआ होता है। अब यहाँ पर दूसरा क्वेश्चन होगा, एमालगम किसे कहते हैं? देखिए अगर कोई भी मेटल अगर मर्क्यूरी के साथ हो, मर्क्यूरी के साथ मिक्स हो कोई भी मेटल, तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको हम कहेंगे एमालगम कहेंगे। यहाँ पर क्या, यहाँ पर क्या लिखा है? यहाँ पर लिखा है कैडमियम एमालगम, यानी कि कैडमियम और मर्क्यूरी का ये मिक्सचर है, उसको हम क्या कहेंगे? कैडमियम एमालगम कहेंगे। तो नीचे यहाँ पर एनोड में, यानी कि राइट हैंड साइड वाला जो है उसमें नीचे यहाँ पर एनोड पर क्या होता है? कैडमियम एमालगम होता है। देखिए और ये जो कैडमियम एमालगम है उसमें कैडमियम का जो कॉन्सेंट्रेशन है वो 12 से लेके 24% तक होता है कैडमियम, यानी कि इसमें कैडमियम का जो रेशियो है वो 12 से 24% तक होता है कैडमियम बाय वेट। अब देखिए इसके अलावा एनोड पर कैडमियम सल्फेट के क्रिस्टल्स भी लगाए जाते हैं। देखिए ये रहे कैडमियम सल्फेट के क्रिस्टल्स, यानी कि सबसे नीचे एनोड पर क्या होगा? कैडमियम एमालगम, यानी कि सी डी एच जी होगा, कैडमियम एमालगम होगा, और उसके ऊपर क्या होगा? कैडमियम सल्फेट के क्रिस्टल्स होंगे। देखिए कई बुक्स में आपको ऐसा भी देखने को मिलेगा कि cadmium sulphate eight by three H two O, ऐसा भी आपको दिखाई देगा, कई बुक में देखने को मिलेगा। तो ये भी सत्य है। आप कैडमियम क्रिस्टल्स का भी यूज कर सकते हैं। तो ये हो गई बात एनोड की। तो एनोड में आपको यानी कि राइट हैंड साइड में आपको ये चीज चीजें देखने को मिलेगी। कौन सी चीजें देखने को मिलेगी? कैडमियम एमलगम और C D S O four, ये आपको याद रखना है। अब हम बात करते हैं कैथोड की, यानी कि लेफ्ट हैंड साइड वाला। देखिए ये वाला, तो इसमें सबसे नीचे मर्क्यूरी मेटल लगाई जाती है। देखिए ये रही मर्क्यूरी मेटल। मर्क्यूरी आपको पता है लिक्विड होती है, वो सबसे नीचे लगाई जाती है और उसके ऊपर मर्क्यूरस सल्फेट का सॉल्यूशन लगाया जाता है। यानी कि मर्क्यूरी के ऊपर क्या फिल करेंगे, क्या भरेंगे? मर्क्यूरस सल्फेट का सॉल्यूशन। देखिए ये रहा मर्क्यूरस सल्फेट, यानी कि H G two S O four, और उसके ऊपर फिर से हम क्या ऐड करेंगे? उसके ऊपर ऐड करेंगे कैडमियम सल्फेट के क्रिस्टल्स, फिर से ऐड करेंगे। जैसा कि हमने एनोड पे किया वैसा ही कैथोड पे करेंगे। ये रहा। तो कैथोड पे क्या चीजें ऐड करेंगे फिर से हम देख लेते हैं। कैथोड में क्या होगा? सबसे नीचे मर्क्यूरी की मेटल होगी, उसके ऊपर मर्क्यूरस सल्फेट होगा, यानी कि H G two S O four, और उसके ऊपर क्या होगा? कैडमियम सल्फेट के क्रिस्टल्स होंगे। और इन दोनों के ऊपर यानी कि एनोड और कैथोड दोनों में एक सॉल्यूशन भरा जाएगा। क्या सॉल्यूशन भरा जाएगा? कैडमियम सल्फेट का सॉल्यूशन भरा जाएगा। Saturated solution of cadmium sulphate भरा जाएगा। ये दोनों बाजुओं में देखिए, दोनों आर्म्स में ये आपको कॉमन मिलेगा। कैडमियम सल्फेट का सॉल्यूशन की बात कर रहा हूँ। तो ये हो गई हमारी कंस्ट्रक्शन की बात।
समझ में आ गया होगा आपको। ये आपको याद रखना है कि एनोड में क्या भरा जाता है और कैथोड में क्या भरा जाता है, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो ये तो हो गया कंस्ट्रक्शन हो गया Weston Standard Cell का। अब आगे देखते हैं। देखिए ये जो Weston Standard Cell है ये रिवर्सिबल सेल है। देखिए रिवर्सिबल सेल तो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल भी है, तो इसमें क्या नया है? देखिए यहाँ पर एक डिफरेंस है। ये जो इलेक्ट्रोकेमिकल सेल्स होते हैं वो 100% रिवर्सिबल नहीं होते, यानी कि वो रिवर्सिबल तो है लेकिन वो 100% नहीं है। देखिए एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको समझाता हूँ। देखिए मान लीजिए हमारे रिएक्टेंट है ए प्लस बी और प्रोडक्ट है हमारा सी प्लस डी, यानी कि ए प्लस डी है मान लीजिए हमारा रिएक्टेंट है, ये क्या है? रिएक्टेंट है, और सी प्लस डी क्या है? प्रोडक्ट है। अब हमें पता है रिएक्टेंट का कन्वर्जन किसमें होगा? प्रोडक्ट में होगा, यानी कि रिएक्टेंट से प्रोडक्ट बनेगी और हमें क्या मिलेगा? वोल्टेज कुछ मिलेगा, यानी कि कुछ ईएमएफ मिलेगा। अब ये कब तक चलेगा? जब तक रिएक्टेंट है हमारे पास तब क्या होगा? तब तक रिएक्टेंट का कन्वर्जन होगा प्रोडक्ट में और हमें ईएमएफ मिलता रहेगा। मान लीजिए एक समय ऐसा आएगा कि सारा रिएक्टेंट प्रोडक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी कि अब रिएक्टेंट बचेगा ही नहीं, सब रिएक्टेंट का क्या हो गया? प्रोडक्ट बन गया। इस सिचुएशन में क्या होगा? अब रिएक्टेंट तो है नहीं तो प्रोडक्ट सारी बन गई और नई प्रोडक्ट ज़्यादा नहीं बनेगी, और क्या हो जाएगा? सेल काम करना बंद कर देगा, क्योंकि अब रिएक्टेंट ही नहीं है। रिएक्टेंट नहीं है तो प्रोडक्ट नहीं बनेगी, और प्रोडक्ट नहीं बनेगी तो ईएमएफ नहीं मिलेगा। अब हम क्या करते हैं? इसको रिचार्ज करते हैं। रिचार्ज में क्या करते हैं? बाहर से अगर इलेक्ट्रिसिटी देते हैं देते हैं तो क्या होगा? प्रोडक्ट का कन्वर्जन फिर से किसमें होगा? रिएक्टेंट में होगा। इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम चार्जिंग कहते हैं। और इस प्रकार के सेल को हम क्या कहते हैं? रिवर्सिबल सेल कहते हैं। लेकिन इलेक्ट्रोकेमिकल सेल जो होता है उसमें प्रोडक्ट का कन्वर्जन रिएक्टेंट में 100% नहीं होता, मान लीजिए 90% ही होता है। 100% कन्वर्जन यहाँ पर नहीं होता है, 90% ही रिएक्टेंट का कन्वर्जन होता है। और जैसे जैसे हम सेल को यूज करते जाएंगे वैसे वैसे ये परसेंटेज भी कम होता जाएगा, फिर कुछ समय बाद 80 हो जाएगा, फिर 70 हो जाएगा और अंत में सेल यूजलेस हो जाएगा, काम करना बंद कर देगा। तो ये सभी चीज़ें हैं वो आपको क्या देखने को मिलेगी? इलेक्ट्रोकेमिकल सेल में देखने को मिलेगी। लेकिन ये जो हमारा Weston सेल है, Weston Standard Cell है, उसमें ऐसी चीज़ें देखने को नहीं मिलती, यानी कि उसमें जो कन्वर्जन है वो नियरली 100% जैसा है।
इसलिए ये जो Weston Standard Cell है वो हमारे इलेक्ट्रोकेमिकल सेल के मुकाबले काफ़ी अच्छा चलते हैं, लॉन्ग टाइम तक चलते हैं Weston Standard Cell, इसलिए उसको क्या कहा जाता है, Standard Cell भी कहा जाता है। अब देखें Weston Standard Cell का जो ईएमएफ है वो टेम्परेचर के साथ बदलता नहीं है। देखिए टेम्परेचर कोएफिशिएंट के बारे में मैंने आपको बताया था पहले भी। देखिए यहाँ पर भी देखें टेम्परेचर कोएफिशिएंट किसे कहते हैं। देखिए ईएमएफ हम मेजर करेंगे 298 केल्विन में और उसको डिवाइड करेंगे ईएमएफ एट 308 केल्विन, यानी कि दोनों टेम्परेचर में ईएमएफ मेजर करेंगे और उन दोनों का डिवाइड करेंगे तो वैल्यू हमें कितनी मिलनी चाहिए, कांस्टेंट मिलनी चाहिए। आइडियली एक ही होनी चाहिए वैल्यू। एक क्यों होगी, क्योंकि इन दोनों की ईएमएफ की वैल्यू कैसी होगी, सेम होगी, दोनों कैंसिल हो जाएंगे और आंसर कितना आएगा, वन आएगा। इसको हम कहते हैं टेम्परेचर कोएफिशिएंट। जो Standard Cell होते हैं उसमें टेम्परेचर कोएफिशिएंट कितना होता है, नियर अबाउट वन ही होता है। इसको हम कहते हैं Standard Cell, क्योंकि टेम्परेचर बदलने पर ईएमएफ में कुछ ज़्यादा चेंज देखने को नहीं मिलता। वरना क्या होगा, मान लीजिए आप 20 डिग्री सेल्सियस में वर्क कर रहे हैं तो उसका ईएमएफ मान लीजिए कुछ मिलेगा, और फिर आप 25 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हो जाएगा तो फिर ईएमएफ कुछ और हो जाएगा। तो उस प्रकार को सेल, इस प्रकार के जो सेल है उसको हम Standard Cell नहीं कहते। Standard Cell तो ऐसा सेल है आप किसी भी टेम्परेचर में जाए ईएमएफ आपको कैसा मिलेगा, कांस्टेंट ही मिलेगा, सेम ही मिलेगा। और ये जो हमारा Weston Standard Cell है उसका ईएमएफ कितना है, 1.0186 वोल्ट्स। देखिए ये कितना एक्यूरेटली मेजर्ड है। देखिए पॉइंट के बाद चार अंक है यहाँ पर, इतना एक्यूरेटली मेजर्ड है। तो ये है हमारा Weston Standard Cell. अब हम देखते हैं इसका कंस्ट्रक्शन तो देख लिया, अब इसकी रिएक्शंस देखते हैं। देखिए Weston Standard Cell है उसको रिप्रेजेंट कैसे किया जाता है वो हम देखते हैं। देखिए ये रहा हमारा Weston Standard Cell. आपको पता है रिप्रेजेंटेशन में हम स्टार्ट कहाँ से करते हैं, एनोड से स्टार्ट करते हैं। देखिए एनोड पर क्या है, यहाँ देखिए एनोड पर, यानी कि मैं यहाँ पर लिखता हूँ, देखिए ये है हमारा नेगेटिव टर्मिनल, ये है हमारा एनोड, पॉजिटिव टर्मिनल क्या है, कैथोड है। अब आपको पता है एनोड पर क्या होता है, ऑक्सीडेशन ही होता है, और कैथोड पर क्या होता है, रिडक्शन ही होता है। ये जो टर्मिनल है वो माइनस प्लस हो सकते हैं, लेकिन एक चीज तो कॉमन है कि एनोड पर ऑक्सीडेशन ही होगा और कैथोड पर क्या होगा, रिडक्शन ही होगा। अब देखिए एनोड से स्टार्ट करते हैं, तो एनोड पर नीचे क्या है, सबसे पहले कैडमियम दिखाई दे रहा है आपको, देखिए, लेकिन ये अकेला कैडमियम नहीं है, कैडमियम एमालगम है, यानी कि कैडमियम के साथ क्या है, सी डी एच जी है। तो देखिए हमने यहाँ लिख दिया सी डी एच जी, और ये सॉलिड है। अब देखिए इसके बाद ये जो कैडमियम एमालगम है वो कैडमियम सल्फेट के कॉन्टेक्ट में है, देखिए, तो इसलिए हम एक वर्टिकल लाइन लिखेंगे और सी डी प्लस टू लिखेंगे। और ये सॉल्यूशन कैसा है, कैडमियम सल्फेट का सैचुरेटेड सॉल्यूशन, इसलिए हम यहाँ लिखेंगे सैचुरेटेड। अब अगर आपको सी डी प्लस टू नहीं लिखना है तो आप simple C D S O four भी लिख सकते हैं, ये भी सही है, दोनों में से कोई भी लिख सकते हैं। अगर आप सी डी प्लस टू लिखना चाहते हैं तो वो भी सही है, C D S O four लिखना चाहते हैं वो भी सही है। अब इसके बाद सोल्ट ब्रिज यानी कि डबल वर्टिकल लाइन लिखेंगे और उसके बाद देखिए क्या है, कैथोड का देखते हैं, कैथोड में क्या है, H G two S O four है। देखिए ये रहा हमारा H G two S O four यानी कि मर्क्यूरस सल्फेट, और वो किसके कॉन्टेक्ट में है, मर्क्यूरी के कॉन्टेक्ट में, यानी ये हो गया एच जी। तो इस प्रकार से हम क्या करेंगे, Weston सेल को रिप्रेजेंट करेंगे। ये आपको याद नहीं रखना है, आप डायग्राम में से देख सकते हैं। अब देखिए रिएक्शंस की हम बात करते हैं तो एनोड की सबसे पहले बात करते हैं, यानी कि ये वाला राइट, राइट हैंड साइड वाला पार्ट। देखिए एक चीज तो पता है हमें कि एनोड पर क्या होगा, ऑक्सीडेशन होगा। तो किसका ऑक्सीडेशन होगा, C D S O four का होगा या सी डी का होगा? तो आसान, आसान सी, आसानी से आप कह सकते हैं कि सी डी का ही ऑक्सीडेशन होगा। क्यों? देखिए ये जो C D S O four है उसमें सी डी का concentration, sorry oxidation state already C D plus two है और एस ओ फोर क्या है, S O four minus two है। अब ये जो already C D plus two है इसका ऑक्सीडेशन और कितना होगा, ऑलरेडी ऑक्सीडाइज्ड फॉर्म में ही है, सी डी प्लस टू तो ऑलरेडी है, अब और कितना ऑक्सीडेशन होगा, हो ही नहीं सकता। इसलिए अब यहाँ पर किसका ऑक्सीडेशन होगा, सी डी का ऑक्सीडेशन होगा, और सी डी का कन्वर्जन किसमें होगा, सी डी प्लस टू में होगा, और दो इलेक्ट्रॉन रिलीज होंगे। देखिए यहाँ पर सी डी का ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो है और जीरो में से प्लस टू में कन्वर्जन हुआ, यानी कि चार्ज बड़ा है, इसलिए इसको हम क्या कहेंगे, इसको हम कहेंगे ऑक्सीडेशन। अब दो इलेक्ट्रॉन रिलीज हुए हैं, हमें पता है कि दो इलेक्ट्रॉन कहाँ पे एक्सेप्ट होंगे, कैथोड पर एक्सेप्ट होंगे। कैथोड में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन गेन होते हैं, वो हमें पता है। तो फिर से यहाँ पर एक क्वेश्चन है, कैथोड पर तो आपको एच जी और H G two S O four दोनों दिखाई दे रहा है। देखिए C D S O four की हम बात नहीं करेंगे, मैं यहाँ पर कैथोड की बात कर रहा हूँ। कैथोड में देखिए क्या है, H G two S O four और एच जी दोनों है, दोनों में से कौन इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करेगा? तो देखिए एच जी मेटल जो है वो ऑलरेडी स्टेबल फॉर्म में है, हमें पता है मेटल जो होती है वो स्टेबल फॉर्म में ही होती है, प्योर एच जी मेटल है, तो इसको इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करने की कोई ज़रूरत ही नहीं है। लेकिन देखिए H G two, H G two S O four जो है मर्क्यूरस सल्फेट है, मैं यहाँ लिखता हूँ, देखिए ये रहा हमारा H G two S O four. देखिए यहाँ पर दो मर्क्यूरी है, और यहाँ पर मर्क्यूरी का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना है? प्लस वन है। ऐसे दो मर्क्यूरी है, यानी कि ये कितना हो गया? प्लस टू हो गया। एक मर्क्यूरी का प्लस वन, ऐसे दो मर्क्यूरी है एच जी टू, इसलिए ये हो गया plus two. S O four तो आपको पता ही एस ओ फोर क्या है? माइनस टू है। तो ये देखिए यहाँ पर एच जी दो टू प्लस है, ऐसा मान लीजिए दो एच जी है, टू प्लस है, तो इसको क्या चाहिए? इसको इलेक्ट्रॉन चाहिए, क्योंकि ये आयंस में है, पॉजिटिवली चार्ज आयन है, तो आयन को क्या चाहिए? इलेक्ट्रॉन चाहिए। यानी कि ये दो इलेक्ट्रॉन जो है वो कौन लेगा? H G two S O four लेगा। अब आपको पता होना चाहिए एच जी क्यों नहीं लेता, क्योंकि वो ऑलरेडी स्टेबल है। एच जी जो एच जी प्लस टू जो आयंस है वो क्या करेंगे? दो इलेक्ट्रॉन लेंगे। देखिए H G two S O four में H G plus two ions है, एक एच जी का कितना चार्ज है? प्लस वन है, ऐसे दो है, इसलिए क्या हो गया? ये प्लस टू चार्ज हो गए एच जी के। वो क्या करेंगे? दो इलेक्ट्रॉन लेंगे और किसमें कन्वर्ट हो गए? एच जी में कन्वर्ट हो गए। यानी कि H G two H G plus का कन्वर्जन किसमें होगा? टू एच जी में होगा, दो इलेक्ट्रॉन लेने के बाद। इस प्रकार से देखिए ये कन्वर्जन हो गया, H G two S O four में से किस किसमें कन्वर्ट हुआ? एच जी में कन्वर्ट हुआ। देखिए ये रहा एच जी, आपको पता ही है लिक्विड होता है। अब देखिए अब एच जी का तो क्या हो गया, एच जी जो प्लस टू चार्ज था वो तो दो इलेक्ट्रॉन लेके एच जी बन गया, वो तो न्यूट्रलाइज हो गया। पहले प्लस टू चार्ज था, अब इलेक्ट्रॉन ले लिए इसलिए वो न्यूट्रलाइज हो गया, तो बचा क्या? एस ओ फोर तो वैसे का वैसा ही है, एस ओ फोर तो वैसे का वैसा ही, यानी कि एस ओ फोर क्या होगा? माइनस टू होगा। ये रहा, इसमें तो कोई चेंज नहीं हुआ है, आप देख सक देख सकते हैं। दो इलेक्ट्रॉन किसने लिए हैं? मर्क्यूरी के प्लस पॉजिटिव आयंस ने ही लिए, यानी कि एच जी प्लस ने ही इलेक्ट्रॉन दो इलेक्ट्रॉन लिए, वो तो क्या हो गया? टू एच जी बन के न्यूट्रलाइज हो गया। अब बचा क्या है? यहाँ पर S O four minus two भी है, तो वो ऐसे का वैसा ही रहेगा। अब हम बात करते हैं ओवरऑल रिएक्शन की। तो लेफ्ट हैंड साइड पर जो है वो हम लेफ्ट हैंड साइड पर लिखेंगे, ये रहा हमारा लेफ्ट हैंड साइड, और राइट हैंड साइड पर जो है, देखिए मैं यहाँ पर राइट हैंड साइड पर लिखता हूँ, ये जो राइट हैंड साइड वाला है देखिए ये रहा, वो हम राइट हैंड साइड पर लिखेंगे, यानी कि C D plus H G two S O four, और दो इलेक्ट्रॉन जो है वो दोनों साइड पर है, यानी कि उसको हम कैंसिल आउट कर सकते हैं। देखिए ये इलेक्ट्रॉन कहीं कैंसिल आउट यानी कि इसका मतलब ये नहीं कि वो डिलीट नहीं हुआ है, लेकिन दोनों चीज़ सेम ही है, यानी कि दोनों साइड कोई अब तराजू में अगर दोनों साइड सेम रखे तो वो सेम ही हो, हो जाएगा।
समझ रहे हैं आप मैं क्या कहना चाहता हूँ? दोनों साइड अगर तराजू में अगर सेम चीज रखे तो कुछ चीज नहीं रखने के बराबर ही है, क्योंकि वो बैलेंस ही है ऑलरेडी। इसलिए उसको हम क्या कहते हैं, यहाँ पर हम कहेंगे ये बैलेंस्ड आउट हो गए, या इसको कैंसिल आउट ऐसा भी कह सकते हैं। आइडियली उसको कैंसिल नहीं कहा जाता। देखिए तो दोनों साइड इलेक्ट्रॉन सेम है, इसलिए उसको हमें निगलेक्ट कर देता हूँ, कैंसिल कर देता हूँ। तो बचा क्या, C D plus H G two S O four, और प्रोडक्ट में क्या मिलेगा, C D plus two, two H G और S O four minus two. तो इस प्रकार से ये सारी रिएक्शंस है, एकदम इजी रिएक्शन है, आपको याद रखना है। सिर्फ क्या याद रखना है आपको कि एनोड पर क्या होगा, सी डी का ऑक्सीडेशन होगा, और दो इलेक्ट्रॉन कौन लेंगे, H G two S O four लेंगे, और किसमें कन्वर्ट हो गए, टू एच जी में कन्वर्ट हो गए, और S O four minus two बचेगा। तो इस, इस प्रकार के सेल को हम क्या कहेंगे, इस प्रकार के सेल को कहेंगे Weston Standard Cell कहा जाता है।